ये chyavanprash आपके शरीर को स्वस्थ बना के रखता है। ये आपके शरीर में फुर्ती लाता है, आपके शरीर को चुस्त और दुरुस्त बना के रखता है। जैसे कि आपने देखा होगा अक्सर करके लोग chyavanprash का उपयोग ठंडियों में करते हैं। ठंडी में इसका काफ़ी ज़्यादा अच्छा फ़ायदा मिलता है कि हमें सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार की समस्या नहीं होता है अगर हम chyavanprash लेते हैं तो। जैसे कि कई बार क्या होता है, मौसम चेंज हो जाने की वजह से हमें सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार की समस्या हो जाता है, तो इन सारी समस्याओं को ये ठीक कर देता है। ये chyavanprash काफ़ी अच्छा chyavanprash होता है। चलिए अब हम आपको इस chyavanprash के यूज़ के बारे में बताते हैं, इसके फ़ायदे के बारे में बताते हैं। ये chyavanprash और किस प्रकार से उपयोग किया जाता है, यानी ये हमारे शरीर में और किस प्रकार की दिक्कत और किस प्रकार की समस्याओं को ठीक करता है, यानी हमारे शरीर में कोई भी समस्या होने नहीं देता है। और इस chyavanprash का फ़ायदा क्या-क्या है, इसे लेना कैसे होता है, इसे खाना कितना होता है, इसे एक दिन में कितनी बार लेना होता है, इसका क्या डोज होता है, इसका कोई साइड इफेक्ट होता है कि नहीं होता है, इसके बारे में आज हम आपको हिंदी में जानकारी देंगे। ये chyavanprash आपके immunity पावर को मजबूत बना के रखता है। और जैसे कि ये chyavanprash आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को ठीक करके रखता है। जैसे कि अगर आपका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है उसमें अगर कोई भी दिक्कत या कोई भी समस्या रहता है तो इस समस्या को भी ये chyavanprash ठीक करने का काम करता है। ये आपको, ये आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को एकदम प्रॉपर मेंटेनेंस बना के रखता है, यानी पूरी तरह से ये देखभाल करता है, जिससे आपका जो एक प्रकार से हम कह सकते हैं जो, जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो ठीक बना रहता है। और जैसे कि आपने देखा होगा ठंडियों के टाइम में अक्सर बुज़ुर्ग लोगों में यानी बूढ़ों में आपने देखा होगा बहुत ज़्यादा ठंडी लगने के जैसा महसूस होता है। वो ठंडी के टाइम में बिस्तर में हमेशा लेटे रहते हैं, बाहर निकलते हैं तो उन्हें एकदम ठंडी के जैसा महसूस होता है। तो ठंडी की समस्या में ये काफ़ी ज़्यादा उपयोग किया जाता है। ये chyavanprash हमारे immunity पावर को एकदम मजबूत बना के रखता है और ये chyavanprash हमारे हड्डियों को भी मजबूत करता है, ये हमारे हड्डियों को भी स्ट्रांग करता है। ये chyavanprash काफ़ी अच्छा chyavanprash होता है। ये chyavanprash डॉक्टर के द्वारा काफ़ी ज़्यादा प्रिस्क्राइब किया जाता है। और जैसे कि ये chyavanprash आपके ब्लड को साफ करने का भी काम करता है। जैसे कि अगर किसी के ब्लड में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है, उसकी वजह से अगर उसके शरीर में दाने, फोड़े, फुंसी आप देखे होंगे कंटिन्यू निकलता रहता है, तो अगर उसके ब्लड में कोई इन्फेक्शन रहता है तो उस इन्फेक्शन की समस्या को ये ठीक करने का काम करता है। यानी उसके ब्लड को, यानी जो उसका खून है उसे साफ करने का भी ये chyavanprash करता है। ये chyavanprash काफ़ी अच्छा chyavanprash होता है। और जैसे कि ये chyavanprash आपके मसल्स को स्ट्रांग बनाता है, यानी आपके जो मसल्स हैं उनमें ये मजबूती लाता है, आपके हड्डियों को मजबूत करता है, आपको उठने में, चलने में, बैठने में, दौड़ने में आपको ये काफ़ी लाभदायक होता है। ये काफ़ी अच्छा chyavanprash होता है। और जैसे कि अगर किसी के बाल होते हैं जो, अगर उनकी एज यानी उनके उम्र से पहले अगर उनके जो बाल हैं वो सफ़ेद हो जाते हैं तो ये उस समस्या में भी ये काफ़ी अच्छा काम करता है। ये chyavanprash हमारे मसल्स को मेंटेनेंस बना के रखता है और ये हमारे किडनी पावर को इम्प्रूव करता है। ये हमारे किडनी में भी काफ़ी अच्छा फ़ायदा करता है। अगर किडनी से संबंधित किसी भी प्रकार की कोई समस्या रहती है तो उसमें भी ये काफ़ी अच्छा मदद करता है। और जैसे कि chyavanprash हमारे रिस्पायरेटरी सिस्टम को इम्प्रूव करने का काम करता है। और जैसे कि अगर किसी के शरीर में बिना काम करे कमजोरी से रहती है, उनका एक प्रकार से हमेशा वो बिस्तर पर लेटे रहते हैं, उनका कोई काम करने का दिल नहीं करता है और ऐसा लगता है उनके शरीर में बहुत ज़्यादा वीकनेस की समस्या आ गया है, तो इसमें भी ये काफ़ी अच्छा मदद करता है। ये काफ़ी अच्छा chyavanprash होता है, इन सारी समस्याओं को ये ठीक करने का काम करता है। और जैसे कि आपने देखा होगा, अगर किसी को तनाव रहती है, चिंता रहती है, डिप्रेशन में दिन रात पड़े रहते हैं, या फिर वो उनके दिमाग में कुछ दूसरा चलता रहता है, वो हमेशा कोई ना कोई चीज़ सोचते रहते हैं, तो इन सारी समस्याओं को ये एक प्रकार से ठीक करने का काम करता है। ये chyavanprash काफ़ी अच्छा chyavanprash होता है। और जैसे कि अगर किसी को प्रॉपर नींद नहीं आती है, डिप्रेशन, चिंता की वजह से या फिर कुछ सोचते रहते हैं, तो इसमें भी ये काफ़ी अच्छा मदद करता है। और आपने देखा होगा कि बहुत लोगों को भूलने की ये एक प्रॉब्लम रहती है, कोई चीज़ या कोई सामान कहीं रख देते हैं तो वो भूल जाते हैं तुरंत, उनकी याददाश्त कमज़ोर रहती है, तो ये इस समस्या में भी काफ़ी मदद करता है। ये chyavanprash काफ़ी अच्छा chyavanprash होता है, इन सारी समस्याओं को ठीक करने का काम करता है। जैसे कि अगर किसी के त्वचा यानी अगर किसी के स्किन पर कोई भी इन्फेक्शन रहता है, जैसे कि हम मान लें अगर किसी को पिंपल्स की समस्या रहती है, चेहरे पे दाने पड़ जाते हैं, या फिर एक्ने की समस्या रहती है, या फिर छैया हो जाता है, या फिर त्वचा रूखी पड़ जाती है, तो इन सारी समस्याओं को ये ठीक करता है। ये chyavanprash काफ़ी अच्छा chyavanprash होता है, ये इन सारी समस्याओं को ठीक करने का काम करता है। जैसे कि ये chyavanprash त्वचा में एक आकर्षण लुक लाने का काम करता है, ये काफ़ी अच्छा chyavanprash होता है। ये आपके त्वचा को सुंदर और हमेशा ताजगी बना के रखता है, ये काफ़ी अच्छा होता है। जैसे कि ये आपके डाइजेस्टिव सिस्टम से रिलेटेड अगर किसी भी प्रकार की कोई समस्या रहती है तो ये उसे भी ठीक करने का काम करता है। जैसे कि अगर कॉन्स्टिपेशन या फिर कब्ज की समस्या लगातार बनता रहता है तो उस समस्या को भी ये ठीक करने का काम करता है। चलिए अब हम आपको बताते हैं इस chyavanprash का डोज क्या है। जैसे जैसे कि जो एडल्ट में इस chyavanprash का डोज डॉक्टर के द्वारा लेने के लिए बताया जाता है एडल्ट में एडल्ट में ये जैसे कि एक चम्मच सुबह, एक चम्मच शाम को, जैसे कि ये chyavanprash आप खाना खाने से आधा घंटा पहले एक चम्मच ले सकते हैं, या फिर आपको आप अगर खाना खाने के बाद में ये chyavanprash लेना चाहते हैं तो आपको एक घंटा बाद में ये chyavanprash एक चम्मच लेना होता है, यानी एक चम्मच सुबह, एक चम्मच शाम को ये chyavanprash डॉक्टर के द्वारा लेने के लिए बताया जाता है। और जैसे कि आप इसे दिन में एक बार भी ले सकते हैं। जैसे जैसे कि ये chyavanprash लेने से पहले आप एक बार डॉक्टर से कंसल्ट जरूर कर लें कि कितनी डोज कितनी मात्रा में लेना है। जैसे कि अब हम आपको इस chyavanprash के साइड इफेक्ट के बारे में बताते हैं। जैसे कि chyavanprash का कोई भी साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलता है, बट अगर आप ये chyavanprash ओवरडोज की मात्रा में लेंगे तो आपका पेट भी खराब हो सकता है, आपको खट्टी मीठी डकार भी आ सकता है, आपको डायरिया की समस्या हो सकता है। इसके अलावा अगर आप ओवरडोज की मात्रा में लेंगे तो आपको और भी समस्या हो सकता है। इसके अलावा यदि आपको और कोई दिक्कत और कोई समस्या है तो एक बार अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से आप अपनी दिक्कत परेशानी बताएं, उसके बाद में दवा लें। कभी भी आप कोई भी दवा कोई भी मेडिसिन आप अपनी मर्जी से उपयोग ना करें।